हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करेंगे भारतीय संविधान की उद्देशिका अथवा प्रस्तावना के बारे में और प्रस्तावना की मुख्य बातों के बारे में। दोस्तों, नेहरू द्वारा प्रस्तुत उद्देश्य संकल्प के जो आदेश प्रस्तुत किया, उन्हें ही संविधान के उद्देशिका में शामिल कर लिया गया। संविधान के बयालीसवें संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी द्वारा यथा संशोधित या उद्देशिका निम्न प्रकार से कि हम भारत के लोग भारत के एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य बनाने के लिए तथा उनका समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त करने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी इस संविधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में मिति मार्ग शीर्ष शुक्ल सप्तमी संवत 2006 विक्रमी को एतद द्वारा इस संविधान का अंगीकृत अधिनियम और आत्मप्रत करते हैं। प्रस्तावना की जो मुख्य बातें थी, संविधान की प्रस्तावना को संविधान की कुंजी कहा जाता है। प्रस्तावना संविधान का आरंभिक अंक होते हुए भी कानूनी तौर पर उसका भाग नहीं माना जाता। प्रस्तावना के अनुसार संविधान के अधीन समस्त शक्तियों का केंद्र बिंदु और अथवा स्रोत भारत के लोग ही हैं। प्रस्तावना में लिखित शब्द यथा हम भारत के लोग इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मसमर्पित करते हैं। भारत लोगों को सर्वोच्च संप्रभुता का उद्देश्य करते हैं। प्रस्तावना को न्यायालय में परिवर्तित नहीं किया जा सकता। यह निर्णय यूनियन ऑफ इंडिया बनाम मदन गोपाल उन्नीस सौ सत्तावन के निर्णय में घोषित किया गया। यानी यदि सरकार या कोई नागरिक प्रस्तावना की अवहेलना करता है तो उसकी रक्षा के लिए हम अदालत की सहायता नहीं ले सकते हैं। बेरूबाड़ी यूनियनवाद 1960 में सर्वोच्च न्यायालय ने निर्णय दिया कि जहां संविधान की भाषा संदिग्ध हो वहां प्रस्तावना विधेयक निर्वाचन में सहायता करती है। बेरूबाड़ी वाद में ही सर्वोच्च न्यायालय ने प्रस्तावना को संविधान का अंग नहीं माना, इसलिए विधायिका प्रस्तावना में संशोधन नहीं कर सकती। परंतु सर्वोच्च न्यायालय के केशवानंद भारती बनाम केरल राज्यवाद 1973 में कहा गया कि प्रस्तावना संविधान का अंग है, इसलिए विधायिका या संसद उसे संशोधन उसमें संशोधन कर सकती है। केशवानंद भारती वाद में सर्वोच्च न्यायालय ने मूल ढांचों का सिद्धांत यानी थ्योरी ऑफ बेसिक स्ट्रक्चर दिया था तथा प्रस्तावना का संविधान का मूल ढांचा माना।
संसद के संविधान के मूल ढांचा में नकारात्मक संशोधन नहीं कर सकती। स्पष्टता संसद वैसा संशोधन कर सकती है जिससे मूल ढांचा का विस्तार व मजबूतीकरण होता है। बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 में के द्वारा इसमें समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और राष्ट्र की अखंडता शब्द जोड़े गए। भारत के संविधान की प्रस्तावना में तीन प्रकार के न्याय, सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक। पाँच प्रकार की स्वतंत्रता, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म एवं उपासना एवं दो प्रकार की समानता, प्रतिष्ठा एवं अवसर का उल्लेख किया गया है। भारत का संविधान विश्व का सबसे बड़ा लिखित एवं सर्वाधिक व्यापक संविधान है। यह अशंता कठोर और अशंता लचीला है। लिखित संविधान की अवधारणा फ्रांस की ही देन है। भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में संविधान सर्वोच्च है। भारत का संविधान अपना प्राधिकरण भारतीय जनता से प्राप्त करता है। भारत सरकार का अधिनियम 1935 का यह संवैधानिक दस्तावेज़ है, जिसका भारतीय संविधान तैयार करने में गहरा प्रभाव पड़ा है। भारत के संविधान में संघीय शासन शब्द का प्रयोग कहीं भी नहीं किया गया। संविधान में भारत को राज्यों का संघ घोषित किया गया। Thanks for sharing.